Hello everyone, welcome to revision time YouTube channel. और इस वीडियो के अंदर हम लोग asian games 2022 के बारे में देखने वाले हैं जो कि 2023 में आयोजित हुए थे। इसके बारे में थोड़ा सा ब्रीफ नॉलेज ले लेते हैं और उसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करेंगे। एडिशन 19 याद रखना है आप लोगों को। डेट कौन सी है? 23 सितंबर 2023, 8 October 2023। Held in Hangzhou, China. Sports 40, total country participated 45। Torch name क्या था? इटर्नल फ्लेम था। और दो इंपॉर्टेंट पॉइंट और याद रखने हैं। India has hosted the Asian Games 2 times, कब कब? 1951 और 1982, है ना। और first Asian Games were officially held at New Delhi में हुए थे और तारीख क्या थी? 4 मार्च 1951 की। अब चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई खेल 2023 का शुभंकर क्या है? What is the mascot for Asian Games 2023? Stylized goat, Berem, stylized black bear, Bhin Bhin, bird of paradise, Atung deer and Kaka rhinoceros, Chin Chen, Kong Kong and Lian Lian. तो जल्दी से इसका आंसर बताइए कमेंट बॉक्स में। और इसका सही आंसर जो होने वाला है वो है D, Chin Chen, Kong Kong and Lian Lian. ठीक है, प्रोनाउंस में थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, आप लोग देख लीजिएगा। इसका सही आंसर ये होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। एशियाई खेल 2023 का विषय क्या है? What is the theme of Asian Game 2023? Memories of Hangzhou, energy of Asia, diversity shines here, thrilling games and harmonious Asia. सबसे इजी आंसर है, कहाँ आयोजित हुआ था तो वही आंसर है। तो इसका आंसर होगा ए। क्या होगा? Memories of Hangzhou. Next question की तरफ चलते हैं। चीन के हांगझोउ में एशियाई खेल 2023 के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल के ध्वजवाहक कौन थे? Who were the flag bearers for Indian continent at the opening ceremony of Asian Games 2023 in the Hangzhou, China? तो कौन थे? तो ए ऑप्शन है हरमनप्रीत सिंह, बी है सुनील छेत्री, सी है लवलीना बोरगोहेन और डी है बोथ ए एंड सी। जल्दी से आंसर बताइए इसका। और इसका जो सही आंसर होने वाला है वो है D, both A and C, Harmanpreet Singh और लवलीना बोरगोहेन, ये आंसर इसका होने वाला है, दोनों को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, Hangzhou Olympic sports centre stadium में आयोजित समापन समारोह में भारत का ध्वजवाहक कौन था? Who was the India's flag bearer in the closing ceremony held at the Hangzhou Olympic Sports Centre stadium? Abhishek Verma, Jyoti Surekha Vennam और ओजस डियोटेल और PR Sreejesh. जल्दी से आंसर बताइए इसका, और इसका सही आंसर होने वाला है डी PR Sreejesh. ठीक है, मार्क कर लेता हूं मैं, आप लोग याद रखिएगा। और इंडियन टीम ऑफिशियल स्पॉन्सर जो था अमूल था, ये भी याद रखिएगा, इसका भी क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट चलते हैं। एशियाई खेल 2023 में भारत ने कितने पदक जीते? How many medals were won by India in the Asian Games 2023? 107, 70, 109 और 90। 107, 70, 109 और 90। जल्दी से आंसर बताइए। ये तो बड़े इजी इजी क्वेश्चन है जो कि आप लोगों को पता होने चाहिए। और 107 मेडल यहाँ पर भारत ने जीते हैं। ठीक है, और 107 में से भी आप लोगों को याद रखना है 28 गोल्ड थे, 38 सिल्वर थे और 41 ब्रॉन्ज थे। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना, ये बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एशियाई खेलों में भारत का स्थान क्या है? What is the rank of India in Asian Games? ये भी बड़ा इजी क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो बड़े अच्छे नंबर बनते हैं। तो इसका सही आंसर होने वाला है फोर्थ। क्या होने वाला है? फोर्थ। और इससे रिलेटेड आप लोगों को और ध्यान रखना है कि फर्स्ट रैंक चाइना का था, सेकंड रैंक जापान का था। उन्होंने, मार्क करके बताता हूं, 383 टोटल मेडल जीते हैं, इन्होंने 189 जीते हैं, 201 गोल्ड था, 111 सिल्वर था, 71 ब्रॉन्ज था। और थर्ड पर जो रहा है वो है रिपब्लिक ऑफ कोरिया 190 और फोर्थ पर कौन रहा है आप लोगों को पता है, अभी मैंने आप लोगों को बताया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाई खेल 2023 में भारतीय घुड़सवारी टीम ने कितने वर्षों के बाद घुड़सवारी में स्वर्ण पदक जीता? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बन सकता है। The Indian equestrian team won gold in horse riding at the Asian Games 2023 after how many years? A 9, B 17, C 33, D 41। जल्दी से आंसर बताइए और इसका जो सही आंसर होने वाला है वो है 41। कितना आंसर होने वाला है? 41। ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले आप लोग थोड़ा सा डिटेल समझ लीजिए इसका। तो अनुष अग्रवाल अनुष अग्रवाल, हृदय विपुल खेड़ा, सुदीप्ति हेजल और दिव्यकृति सिंह ने 209.205 के शानदार स्कोर के साथ 41 साल बाद यह जीत हासिल की। भारत ने पहली बार 1982 में घुड़सवारी में स्वर्ण पदक जीता था और उसके बाद अभी 2023 41 साल के बाद। ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चन इसमें से बन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय निशानेबाज ने एशियाई खेल 2023 में महिलाओं की 50 मीटर राइफल स्पर्धा में 469.6 अंकों के विश्व रिकॉर्ड स्कोर के साथ स्वर्ण पदक जीता? Which Indian shooter won gold in the women's 50 meter rifle event at the Asian Games 2023 with a world record score of 469.6 point? A है सिफ्त कौर समरा, बी है मनु भाकर, सी है मेहुली घोष और डी है राजेश्वरी कुमारी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से इसका आंसर बताइए और इसका सही आंसर होगा ए सिफ्त कौर समरा। मार्क कर लेता हूं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाई खेल 2023 में पलक गुलिया ने किस स्पर्धा में व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीता? In which event did Palak Gulia won an individual gold medal at the Asian Games 2023? A 10 meter air pistol, B 50 meter rifle, C 25 meter pistol event, D 10 meter rifle. जल्दी से आंसर बताइए और इसका सही आंसर होगा A 10 meter air pistol, 10 meter air pistol. Next question, एशियाई खेल 2023 में 3000 मीटर स्टीपल चेज स्पर्धा में किसने स्वर्ण पदक हासिल किया? Who secured a gold medal in the 3000 meter steeplechase event at the Asian Games 2023? Sandeep Kumar, Akshdeep Singh, Abhishek Pal, Avinash Sable. जल्दी से आंसर बताइए और इसका सही आंसर होगा डी अविनाश साबले। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाई खेल 2023 में पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल टीम स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारतीय टीम के प्रमुख सदस्य कौन थे? Who were the key members of the Indian team that won the gold medal in the men's 10 meter air rifle team event at the Asian Games 2023? Arjun Singh Cheema, Gagan Narang and Jitu Rai. उसके बाद रुद्रांश पाटिल, ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर and Divyansh Singh Pawar, Saurabh Chaudhary, Manu Bhaker and Shiva Narwa, Jaspal Rana, Anjali Bhagwat and Anisha Syed. जल्दी से इसका आंसर बताइएगा। इसका सही आंसर जो होने वाला है वो है बी रुद्रांश पाटिल, ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर एंड दिव्यांश सिंह पवार। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, बन सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाई खेल 2023 में टेनिस में मिश्रित युगल में स्वर्ण जीतने वाली भारतीय टीम के सदस्य कौन थे? Who were the members of the Indian team that claimed mixed doubles gold in tennis at the Asian Games 2023? A option है सुमित नागल और रोहन बोपन्ना, बी है रोहन बोपन्ना और ऋतुजा भोसले, सी है ऋतुजा भोसले और शरद कमल, और डी है शरद कमल और एन श्रीराम बालाजी। जल्दी से आंसर बताइए क्या होने वाला है कमेंट बॉक्स में लिखकर। और इसका आंसर होने वाला है बी, रोहन बोपन्ना और ऋतुजा भोसले। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 2023 एशियाई खेलों में भारत के लिए महिलाओं की 5000 मीटर ट्रैक और फील्ड स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने हासिल किया? Who secured the gold medal in the women's 5000 meter track and field event for India at 2023 Asian Games? Sanjeevani Jadhav, Preeja Sridharan, Sunita Rani, Parul Chaudhary. जल्दी से बताइए, बड़ा इजी क्वेश्चन है ये वाला। और इसका आंसर है पारुल चौधरी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एशियाई खेल 2023 में कंपाउंड तीरंदाजी मिश्रित टीम स्पर्धा में किस भारतीय खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता? Which Indian player won gold in the compound archery mixed team event at the Asian Games 2023? Abhishek Verma और प्रथमेश समाधान जावकर, ज्योति सुरेखा वैनम और प्रवीण ओजस देवताले, ओजस देवताले और परनीत कौर, प्रवीण ओजस देवताले और प्रथमेश समाधान जावकर। इसका जल्दी से आंसर बताइए, इसका आंसर क्या होने वाला है? तो इसका आंसर होने वाला है बी, ज्योति सुरेखा वैनम और प्रवीण ओजस देवताले। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारतीय तीरंदाजी टीम के सदस्य कौन थे? Who were the members of the Indian archery team that won the gold medal at the Asian Games in 2023? Ritika Komalika, Bari Ankita और भक्त सिमरनजीत कौर, दीपिका कुमारी, अतानु दास और बॉम्बियाला देवी, ज्योति सुरेखा वैनम, अदिति स्वामी, परनीत कौर, अवनीत कौर, प्रिया गुर्जर और रागिनी मार्को। अच्छा क्वेश्चन है, ये भी बन सकता है। जल्दी से इसका आंसर बताइए, टाइम मैं आप लोगों को इनफ दे रहा हूँ, सारा काउंटडाउन होने दे रहा हूँ। तो इसका सही आंसर है सी, ज्योति सुरेखा वैनम, अदिति स्वामी और परनीत कौर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाई खेल 2023 में टीम में घुड़सवारी में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारतीय घुड़सवारी टीम के प्रमुख सदस्य कौन थे? Who were the members of the Indian equestrian team which won gold in horse riding at the Asian Games 2023 team? A option है अनुष अग्रवाल, हृदय छेदा, दिव्यकीर्ति सिंह और हृदय विपुल खेड़ा, अनुष अग्रवाल, हृदय विपुल खेड़ा, सुदीप्ति हेजल और दिव्यकृति सिंह, आशीष लिमय, राजू सिंह भदौरिया, अपूर्व दबड़े और विकास कुमार, आशीष लिमय, सुदीप्ति हजेला, दिव्यकृति सिंह और राजू सिंह भदौरिया। अभी तक आप लोगों को सही आंसर पता होगा, अगर नहीं पता है तो याद रखिएगा इसका सही आंसर है बी अनुष अग्रवाल, हृदय विपुल खेड़ा, सुदीप्ति हेजल और दिव्यकृति सिंह। नेक्स्ट चलते हैं। भारत ने पहली बार एशियाई खेलों में अपना 100वां पदक हासिल कर ऐतिहासिक उपलब्धि हासिल की। यह ऐतिहासिक 100वां पदक किस खेल से आया? India achieved a historic milestone by securing its 100th medal at the Asian Games for the first time. In which sports did this landmark 100th medal come from? Badminton, athletics, cricket, kabaddi. जल्दी से इसका आंसर बताइए और इसका जो सही आंसर होने वाला है वो है डी कबड्डी। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने जापान पर शानदार जीत हासिल करते हुए स्वर्ण पदक पर कब्जा किया। इस हालिया जीत सहित भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने एशियाई खेलों में कितने स्वर्ण पदक जीते? ए है 5, बी है 4, सी है 3, डी है 2। इसका जल्दी से आंसर बताइए और इसका जो सही आंसर होने वाला है वो है बी 4। ठीक है, कितना? 4। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले आप लोग देखिए, the Indian men's hockey team won 4 gold medal at Asian Games. कब कब? तो ये याद रखिएगा, 1966, 1988, 2014, 2014 और 2023। ये याद रखिएगा, 4 क्वेश्चन आपके बन जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम ने चीन के हांगझोउ में एशियाई खेल 2023 में T20 प्रतियोगिता में किस टीम के खिलाफ स्वर्ण पदक हासिल किया? The Indian men's cricket team secured the gold medal in the T20 competition at the Asian Games 2023 in Hangzhou, China against which team? ठीक है, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, श्रीलंका। बड़ा ही इजी क्वेश्चन है, जल्दी से आप लोग इसका आंसर बताइए और इसका आंसर है अफगानिस्तान। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाई खेल 2023 में भारतीय महिला कबड्डी टीम विजयी हुई। भारतीय महिला कबड्डी टीम ने फाइनल में किस टीम को हराकर स्वर्ण पदक हासिल किया? The Indian women's kabaddi team emerged victorious at the Asian Games 2023। Which team did the Indian women's kabaddi team defeated in the final to secure the gold medal? Japan, Pakistan, Iran हो या फिर चाइनीज ताइपी। जल्दी से आंसर बताइए। इसका सही आंसर जो होने वाला है वो है डी चाइनीज ताइपी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की ज्योति सुरेखा वेनम ने एशियाई खेल 2023 में किस स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता और उन्होंने कितने स्वर्ण पदक जीते? तो 3 2 3 2। अब अलग अलग है, इंडिविजुअल बैरबो आर्चरी इवेंट, उसके बाद इंडिविजुअल 3D archery है, इंडिविजुअल कंपाउंड आर्चरी है, इंडिविजुअल रिकर्व आर्चरी है। तो जल्दी से आंसर बताइए इसका क्या होने वाला है। तो इसका सही आंसर होने वाला है कंपाउंड आर्चरी इवेंट 3। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाई खेल 2023 में भारत ने किस खेल प्रतियोगिता में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीते? In which sport event did India won the most gold medals at the Asian Games 2023? Athletics, squash, shooting या फिर आर्चरी? जल्दी से आंसर बताइए और बड़ा ही इजी क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा शूटिंग के अंदर। ठीक है, और कितने? 7 gold medal in shooting event. 23 number का क्वेश्चन है, एशियाई खेल 2023 में भारत ने किस खेल प्रतियोगिता में सर्वाधिक पदक जीते? एशियाई खेल 2023 में भारत ने किस खेल प्रतियोगिता में सर्वाधिक पदक जीते? तो इसका सही आंसर होने वाला है A, athletics. 29 medals in athletics. Next question, 2026 में अगले एशियाई खेल कहाँ आयोजित होंगे? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2026 में कहाँ आयोजित होंगे? मनीला, जापान, इंडोनेशिया या फिर साउथ कोरिया? जल्दी से आंसर बताइए। इसका सही आंसर होगा जापान के अंदर। ठीक है, जापान के अंदर। तो आज के क्वेश्चन इतने ही थे। I hope आपका अच्छा रिवीजन हुआ होगा। current affairs के क्वेश्चन है, ऑलमोस्ट अगर देखा जाए तो current affairs में भी इंक्लूड कर सकते हैं आप लोग, तो इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन बनते हैं। तो आप लोग अच्छे से रिवीजन कीजिए, वीडियो को बार बार देखिए जिससे आप लोगों को याद हो जाए क्वेश्चन एंड आंसर, तो कभी भी एग्जाम में आ जाए तो आपके नंबर नहीं कटे। Thank you.